साथियों आज वन नेशन वन फर्टिलाजर इसके रुप में किसानों को सस्ती और क्वालिटी खार भारत ब्राण्ड के तहर उपलब्द कराने की योजना ये शुरू हो गया आज 2014 से पहले फर्टिलाजर सेक्टर में कितने बड़े संकट थे कैसे यूरिया की काला बाजारी होती थी कैसे किसानों का हक चीना जाता था और बदले में किसानों को लाटिया जेली पड़ती थी कि हमारे किसान भाई भेन 2014 के पहले के वो दिन कभी नहीं भूल सकते देश में यूरिया के बड़े बड़े कारखाने बरसों पहले ही बंद हो चुके थे क्योंकि एके नई दुनिया खड़ी हो गई ती इंपोर्ट करने से कई लोगों के घर भरते से ये भरते से इसलिए यहां कारखाने बंद होने में उनका आनंद था है कि हमने यूरिया के शत्त प्रतिशत नीम कोटिक करके उसकी काला बाजारी रुकवाई है हमने बरसों से बंद पड़े देश के छे सबसे बड़े यूरिय कारखानों को फिर से शुरू करने के लिए महनत आतों अब तो यूरिया उत्पादन में है है मैं आत्मनिर भरता के लिए भारत अब तेजी से लिक्विट नैनो यूरिया प्रवाहि नैनोई यूरिया कि सरफ बट रहा नेनो यूरिया कम खर्च में अधिक प्रोडुक्शन का माध्यम है एक बोरी यूरिया आप सोचिए एक बोरी यूरिया को जिसके लिए जरुवर्ट लगती है वो काम अम नेनो यूरिया की एक छोटी सी बोटल से हो जाता है यह विक्यान का कमाल है टेक्नलोजी का कमाल है और इसके कारण किसानों को यह उलिया के बोरे लाना ले जाना उसकी मैनद ट्रांस्पोर्टेशन का खर्चा और गर में भी जाकर के रखने लिए जगा इस सब मुसीबतों से मुक्ति पार बीजे थार्चा प्रुटेशन का खर्चा यह विक्यान का खर्चा यह उग्यान का खर्चा झाल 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 झाल